दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी और किस ईयर में की थी। बहुत ही आसान ट्रिक है और ट्रिक है PAN G R T C. PAN means लिखने वाला पेन और जी आर टी सी को आप I R C T C से कंपेयर करके याद कर सकते हैं। यहाँ पे P for proton, E for electron और एन फॉर न्यूट्रॉन है। G for Goldstein, R for Rutherford, T for Thomson और सी फॉर चैडविक है। और यहाँ पे मैंने एटीन एटीन और नाइनटीन नाइनटीन क्यों लिखा है ये मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअली ये ईयर है, एटीन एटीन जो है वो ईयर को दिखा रहे हैं। जैसे कि गोल्डस्टीन ने प्रोटॉन की खोज की थी सन अठारह सौ संतानवे में और रदरफोर्ड ने प्रोटॉन जो नाम दिया था वो सन अठारह सौ छियासी में दिया था। इसे याद करने के लिए मैंने एटीन एटीन लिखा हुआ है। और उसी तरह थॉमसन ने इलेक्ट्रॉन की खोज उन्नीस सौ उन्नीस में की थी, इसलिए यहाँ मैंने इसका कोड उन्नीस लिखा हुआ है। और चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज उन्नीस सौ बत्तीस में की थी। इस सन को याद करने के लिए मैंने उन्नीस ट्रिक का इस्तेमाल किया है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.